Hello students, in today's session we are going to discuss again the very important topic, the directive principles of state policy, यानी कि राज्यों के नीति निदेशक सिद्धांत का पार्ट टू। पार्ट वन अगर की बात अगर हम करें तो हमने पढ़ा था कि directive principles of state policies are oriented for which authority and which section, ठीक है। तो आपने देखा कि जैसे आम नागरिकों के लिए फंडामेंटल राइट्स हैं और फंडामेंटल ड्यूटीज हैं, वैसे ही राज्यों के लिए यानी कि स्टेट्स की डेफिनेशन मैंने आपको ऑलरेडी बताई है आर्टिकल 12 के अकॉर्डिंग, उनके लिए कुछ इंस्ट्रक्शंस कहें या फिर हम उन्हें रिकमेंडेशंस भी कह सकते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा दिए गए निर्देश भी कह सकते हैं कि राज्यों को कौन सी बातों को ध्यान रखना चाहिए राज्यों के लिए नीति बनाते हुए, यानी कि पॉलिसीज का फॉर्मेशन करते हुए। तो हमने जाना था कुछ फीचर्स कि जिसमें हमने ये भी देखा कि इसे soul of the Indian constitution भी बोला। किसने बोला? बी आर अंबेडकर ने। साथ ही साथ एक नोवेल फीचर भी इसे बोला गया of Indian constitution. Now we will discuss the classification of the directive principles, यानी कि directive principles को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है। आज हम बात करेंगे इसके वर्गीकरण की और साथ ही साथ जानेंगे टू द पॉइंट कि कौन-कौन से प्रिंसिपल्स दिए गए हैं। तो सबसे पहले तो यही आपको क्लियर कर दूं कि constitution does not contain any classification of the directive principles. Constitution में कहीं पर भी कोई क्लासिफिकेशन नहीं किया गया है, लेकिन उनके कंटेंट और डायरेक्शन के अकॉर्डिंग इनको क्लासिफाइड हम करते हैं इनटू थ्री ब्रॉड कैटेगरीज, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। The constitution does not contain any classification of the directive principles. इस बात का ध्यान रखिएगा क्योंकि ये अक्सर आपसे ट्रू और फॉल्स के स्टेटमेंट में आपसे पूछा जाता है कि क्या कोई कैटेगराइजेशन कॉन्स्टिट्यूशन में दिया गया है या नहीं दिया गया है। This given statement is true और फॉल्स। तो याद रखिएगा टोटली बिल्कुल करेक्ट है ये, क्योंकि कोई भी क्लासिफिकेशन नहीं दिया गया है। However, the basis of their, uh, on the basis of their content and direction, they are, they can be classified into three broad categories. Number one, socialistic, यानी कि समाजवादी तौर पे हमने कुछ प्रिंसिपल्स को डिवाइड कर दिया है। जब हम, क्यों अभी आपको ये बात ऐसे भी क्लियर हो जाएगी जब आप आर्टिकल्स देखेंगे ना, तो आर्टिकल्स आपको लगेगा कि अभी जब पहली वाली कैटेगरी पढ़ी तो उसमें आर्टिकल 48 था, फिर दूसरी वाली कैटेगरी पढ़ी तो उसमें आर्टिकल 43 था। अगर ऑलरेडी कैटेगराइज करके दिया होता तो कभी भी ऐसा नहीं होता कि रिवर्स नंबरिंग होती आर्टिकल की, कि 48 पहले आ गया और 43 बाद में आया। इसका मतलब है वो दिए थे एक साथ, हमने उनको कैटेगराइज कर दिया है तीन, तीन तीन भागों में किसके आधार पर? उनके कंटेंट और डायरेक्शन के अकॉर्डिंग, यानी जो भी उसमें विषय दिए गए हैं या फिर जिस भी दिशा में कोई बात कही गई है, जिससे संबंधित बात कही गई है, उसके अकॉर्डिंग तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया। सोशलिस्टिक यानी कि समाजवादी तौर पे सिद्धांत जो दिए गए हैं, फिर गांधीयन, गांधीयन का क्या मतलब है? गांधी जी का जो विजन था या ड्रीम था एक इंडिपेंडेंस इंडिया को, एक इंडिपेंडेंट इंडिया के लिए, स्वतंत्र भारत के लिए, उनसे मिलते जुलते जो विचार थे उन निर्देशों को एक जगह पे रखा गया है। और जो तीसरी कैटेगरी बनाई गई है वो बनाई गई है लिबरल एंड इंटेलेक्चुअल की, यानी कि उदार और बौद्धिक की, जहां पर किसी राज्य को अपने देश को अच्छी तरीके से स्मूथली रन करने के लिए जो, जिन निर्देशों का पालन करना चाहिए उनके लिए एक अलग कैटेगरी बनाई गई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो तीन ब्रॉड कैटेगरीज हैं, अगर हिंदी में बात करें तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं समाजवादी, गांधीवादी और उदार बौद्धिक। तो यहाँ पे कई क्वेश्चंस तो आपके ऑलरेडी बन गए। जो पहला बना वो ट्रू एंड फॉल्स है कि क्या कोई वर्गीकरण दिया गया है, नहीं दिया गया है। तीसरा, कितनी कैटेगरी में बांटा गया है, तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। और तीसरा क्वेश्चन बन सकता है आपसे, हो सकता है चौथा कोई और ऑप्शन भी ऐड कर दे और पूछ दिया जाए आपसे कि which of the following is not a category of DPSP, यानी DPSP की कौन सा एक ऐसा है निम्नलिखित में से जो कि वर्गीकृत नहीं किया गया है। ठीक है, तो याद रखिएगा तीन ही है। अब जब हमने तीन की बात की तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे सोशलिस्टिक प्रिंसिपल्स को, यानी कि समाजवादी सिद्धांतों को। ठीक है, ये प्रिंसिपल्स क्या करते हैं? They reflect the ideology of socialism, यानी कि समाजवाद की विचारधारा को ये दर्शाते हैं। कौन से सिद्धांत? समाजवादी सिद्धांत। अब इनको क्यों, क्यों इनको इनकी फ्रेमिंग की गई है, इनको क्यों ऐड किया गया है? They lay down the framework of the democratic socialistic state, यानी कि एक स्वतंत्र, स्वतंत्र डेमोक्रेटिक का मतलब लोकतंत्र, लोकतांत्रिक समाजवाद की स्थापना के लिए। They aim at providing social and economic justice and set the path towards the welfare state. ये क्या करते हैं, ये कैसे स्टेट की स्थापना करते हैं? सोशलिस्टिक यानी समाजवाद की, यानी कि लोगों के कल्याण की बात हो, इकोनॉमिक जस्टिस आर्थिक तौर पे उनको न्याय दिया जाए, और साथ ही साथ एक कल्याणकारी राज्य की ओर पथ प्रदर्शन भी करता है, यानी कि इट सेट द पाथ, यानी कि आगे के रास्ते को भी बताता है कि किस तरीके से आपको आगे चलना है। अगर इस राज्य को, राज्य का मतलब यहाँ देश से है, यानी कि भारत की बात हो रही है, किस तरह से एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना की जा सकती है। ठीक है, अब ये क्या डायरेक्ट, ये कैसे डायरेक्ट करते हैं स्टेट को? They direct the state. Number one, अब यही, यहीं से जहां जहां मैंने नंबरिंग कर रखी है, नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3, इसका मतलब है ये टू द पॉइंट है, ये टू द पॉइंट है और इनको बताया गया है कि राज्यों को अपनी नीतियां बनाते वक्त इन बातों का ध्यान रखना है। They have to keep it mind always, always whenever they will form any policy for the state. ठीक है, जब भी वो कभी भी राज्य के लिए कोई भी नीति बनाएंगे तो नंबर 1 क्या है, उनको क्या बात ध्यान में रखनी है। अगर हम सोशलिस्टिक तौर पे देखें, समाजवाद के तौर पे, to promote the welfare of the people by securing, by securing a social order, order permitted by justice, social, economic and political, and to minimize the inequalities in income, status, facilities and opportunities. अब ये बात कौन कहता है? आर्टिकल 38। कौन कहता है? आर्टिकल 38। अच्छा, 36 से स्टार्ट होता है। मैंने क्या बताया था स्टार्टिंग में कि 36 से 51 तक है, तो 36 और 37 कहाँ गए? अगर आपको याद हो तो 36 ने सबसे पहले क्या क्लियर किया? 36 ने क्लियर किया कि स्टेट की डेफिनेशन वही है जो फंडामेंटल राइट में दी गई है। फिर 37 ने क्या, क्या चीज क्लियर की कि भले ही गवर्नमेंट्स को कंपेल नहीं कर सकते इनको फॉलो करने के लिए, लेकिन फिर भी 37 एक कंपलसरी कर देता है राज्यों के लिए कि इन्हें DPSP को फॉलो करना ही करना है। तो 36 और 37 तो ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके थे, इसीलिए जो पहला प्रिंसिपल हम पढ़ रहे हैं वो आर्टिकल 38 से स्टार्ट हो रहा है। कहां से स्टार्ट हो रहा है? आर्टिकल 38। ठीक है, तो पहला क्या है? To promote the welfare of the people, लोगों के कल्याण के लिए बात करनी है, लोगों के कल्याण की भावना को ही बढ़ाना है। कैसे? By securing a social order permitted by justice, social justice, economic and political. ठीक है, यानी राजनीतिक तौर पे, सामाजिक तौर पे और आर्थिक तौर पे उन्हें क्या देना है? न्याय। बाय जस्टिस, कैसा न्याय? सामाजिक तौर पे भी, आर्थिक तौर पे भी और राजनीतिक तौर पे भी। और ये, और साथ ही साथ क्या करना है? दे हैव टू मिनिमाइज, क्या मिनिमाइज करना है, किस चीज को घटाना है? They have to minimise inequalities, यानी कि असमानता को घटाना है। कौन सी असमानता? इनइक्वालिटीज इन इनकम, यानी आय में, स्टेटस, उनके जीवन स्तर में, फैसिलिटीज, दी जाने वाली सुविधाओं में जो असमानता है, और अवसरों में, यानी कि अपॉर्चुनिटीज में। ठीक है, तो अपॉर्चुनिटीज तक की आपको ध्यान रखनी है। ये कौन कहता है? आर्टिकल 38। तो राज्यों को जो भी नीति बनानी है पहले इस प्रिंसिपल का, इस प्रिंसिपल को जरूर ध्यान में रखना होगा। नंबर 2, टू सिक्योर, अब यहाँ पे A B C D E F, यानी कि आपके 6 सेकंड के अंदर आपको 6 पॉइंट्स दिए गए हैं। क्या सिक्योर करना है राज्यों को?
ये समाजवाद के अंतर्गत आ रहा है, यानी कि सोशलिस्ट के अंदर अंतर्गत आ रहा है, समाजवाद के अंतर्गत, ठीक है। तो to secure number A the right to adequate means of livelihood for all the citizens, यानी कि जितने भी नागरिक हैं राज्य के, अगर हम राज्य की परिभाषा केंद्र के तौर पे देखें तो केंद्र सरकार के लिए है, राज्य स्तर पे देखें तो राज्य सरकार के लिए है, और लोकल गवर्नमेंट्स की बात करें तो स्थानीय स्तर पे है, ठीक है। The right to adequate means, right to adequate means of livelihood for all citizens, यानी कि इनको क्या सिक्योर करना है, निश्चित करना है, सुनिश्चित करना है सभी के लिए जीविकोपार्जन, यानी कि कमाई का जरिया या फिर कहें आजीविका का साधन, ये पर्याप्त साधन क्या करना है, सुनिश्चित करना है, सिक्योर करना है, ठीक है। B to equitable distribution of material resources of the community for the common good, यानी कि सभी की भलाई के लिए क्या करना है, जितना भी मटेरियल रिसोर्स है, मटेरियल रिसोर्स यानी कि जितने भी भौतिक संसाधन अवेलेबल हैं, अब जैसे नदियां हैं, चट्टाने हैं या जो भी माइंस हैं, जो भी नेचुरल रिसोर्स अवेलेबल है उसको समान रूप से उसका वितरण करना है। ये नहीं कि किसी अपर सेक्शन को या फिर जो जो प्रिविलेज्ड सेक्शन आपने बना रखा है उनके लिए अलग तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन और बाकी के लोगों के लिए अलग तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन, ये बात बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। आपको क्या सुनिश्चित करना है कि समान रूप से समुदाय के सभी लोगों को भौतिक संसाधनों का वितरण किया जाए, ठीक है। वही सेम चीज आपकी हिंदी में भी लिखी है, आर्टिकल 38 में ये बात कही गई है। आ, कौन सी पहली वाली बात कि आपको आय में, स्थिति में, सुविधाओं में, अवसर में सभी को क्या करना है, इन सभी असमानताओं को दूर करना है और साथ ही साथ सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय का भी ध्यान रखना है, ठीक है। अब सी मैंने क्या बोला था, ए से लेकर एफ तक है, तो नंबर थर्ड क्या है, to secure the prevention of concentration of wealth and means of production. यही तो मेन कारण है कि भारत में जो पॉवर्टी या कहें जो, जो रिचनेस है उनके बीच में जो हमें बहुत बड़ा गैप दिखता है, अगर ये चीज रोक ली जाए, यानी कि अगर स्टेट्स कोई भी पॉलिसी बनाते वक्त इस थर्ड पॉइंट का ध्यान रखें, क्या, the prevention of concentration of wealth and means of production, यानी जो भी चीजें उत्पादित हो रही हैं या जो भी चीजें बन रही हैं राज्य के अंतर्गत उनका कॉन्सेंट्रेशन ना होने पाए, यानी जो संपत्ति है या धन है वो किसी एक व्यक्ति या पर्टिकुलर किसी एक सेक्शन को ना चली जाए, ठीक है, इस बात का भी ध्यान रखना है, यानी कि इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ भी होना चाहिए। डी पॉइंट क्या कहता है, to secure equal pay for equal work for man and women, यानी जो भी महिला या पुरुष जो कार्य कर रहे हैं तो इक्वल पे होना चाहिए, यानी कि सामान्य वेतन या सामान्य भुगतान होना चाहिए, समान भुगतान होना चाहिए, किसके लिए, समान कार्य के लिए। यानी जिसने अगर कार्य समान है, यानी एक ही काम किया है तो एक ही भुगतान भी होना चाहिए। ई पॉइंट क्या कहता है? The preservation of the health and the strength of the workers and children against forcible abuse. अब फोर्सिबल अब्यूज का क्या मतलब है? बंधुआ मजदूरी एक तरीके से, यानी कि जबरदस्ती काम करवाना, ठीक है। बंधुआ मजदूरी आपने एक पर्टिकुलर टर्म आपने जरूर सुना होगा हिंदी में भी। तो preservation of the health and the strength of the workers, सबसे पहले क्या है, जितने भी मजदूर हैं या काम करने वाले लोग हैं उनके स्वास्थ्य का, उनके स्वास्थ्य का ध्यान रखना है, उनकी स्ट्रेंथ का ध्यान रखना है, यानी कि उनके लिए और भी अच्छा काम करना है, और साथ ही साथ चिल्ड्रंस अगेंस्ट फोर्सिबल अब्यूज, यानी जबरदस्ती जो लेबर वर्क कराया जाता है उसको प्रिवेंट करना है, यानी कि उनको रोकना है इन चीजों को, ठीक है। ऐसी पॉलिसीज होनी चाहिए। फिफ्थ की अगर हम सिक्स नंबर पे देखें, यानी एफ पॉइंट की बात करें, to secure the opportunities for healthy development of children, ये कौन कहता है? आर्टिकल 39। तो आर्टिकल 39, 38 ने सारे के सारे, अगर हम बात करें 38 इसके पहले वाला जो हमने पढ़ा, ठीक है ना, 39 में ये छह के छह पॉइंट्स हैं आपके, जो क्या है, राज्यों को नीति बनाते वक्त ध्यान रखने हैं। Opportunities for healthy development of children, यानी राज्य के जितने भी बच्चे हैं उनके लिए स्वस्थ विकास के अवसर प्रदान करना, ठीक है। अब वही सेम चीज आपकी हिंदी में भी लिखी है, तो चलिए देख लेते हैं जल्दी से। धन और उत्पादन के साधनों की एकाग्रता को रोकना, यानी एक ही जगह पे सब ना इकट्ठा हो जाएं। डी पॉइंट, पुरुषों और महिलाओं के लिए समान कार्य के लिए समान भुगतान। ई, जबरन दुर्व्यवहार या फिर जबरन जो बंधुआ मजदूरी है उनके विरुद्ध श्रमिकों और बच्चों के स्वास्थ्य का ध्यान रखना और साथ ही उनकी शक्ति का संरक्षण करना और बच्चों के स्वास्थ्य स्वस्थ विकास के अवसर प्रदान करना, ठीक है। तो ये हुई बात किसकी, आर्टिकल 39 की। अब आर्टिकल 39 में ही एक और प्रिंसिपल बताया गया है जो कि ऐड किया गया बाद में, इसलिए इसको इसके आगे क्या लिखा हुआ है, आर्टिकल 39 ए। क्या लिखा हुआ है, आर्टिकल 39 ए, जो कि तीसरा प्रिंसिपल है, किसके अंतर्गत, सोशलिस्टिक DPSP के तहत, ठीक है। वो क्या है, to promote equal justice and to provide free legal aid to the poor. यानी अगर कोई एक ऐसा व्यक्ति है जो कि अपने लिए कोई एडवोकेट हायर नहीं कर सकता है न्याय पाने के लिए, जस्टिस पाने के लिए, तो उसको फ्री लीगल एड दिया जाए, यानी जो एक पूरी तरह से निःशुल्क कानूनी सहायता दी जाए, ठीक है। यानी कि ऐसा ना हो कि पैसे की कमी से या फिर किसी और संसाधन की कमी से उसके लिए न्याय से वो वंचित रह जाए, ठीक है। To promote equal justice and to provide free legal aid to the poor, यानी गरीब व्यक्ति को 39 ए के तहत क्या बोला गया है, उसको निःशुल्क कानूनी सुविधा या सहायता प्रदान की जाए। फोर्थ नंबर, फोर्थ ड्यूटी क्या है, या कहें कि फोर्थ इंस्ट्रक्शन क्या है DPSP के तहत? To secure the right to work, right to work, to education, to public assistance in case of unemployment, old age, sickness and disable, disablement. अब यहाँ पे देखिए कुछ ऐसे सेक्शंस को शामिल किया गया है जिनके लिए इन तीन चार चीजों को जरूर सिक्योर करना चाहिए। जैसे कि इन केस ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, कोई बेरोजगार व्यक्ति है, कोई ओल्ड एज यानी कि कोई बुजुर्ग व्यक्ति है या कहीं वरिष्ठ नागरिक है, या फिर कोई सिकनेस, कोई बीमार व्यक्ति है, या डिसेबलमेंट है यानी कि या फिर किसी तरीके से वो अयोग्य है या फिर उतना सक्षम नहीं है, तो उनके लिए क्या सिक्योर करना? To secure the right to work, उनके लिए काम, काम की उपलब्धता, उनके लिए शिक्षा की उपलब्धता यानी education, and to public assistance, और साथ ही साथ जो आ, लोक सहायता यानी कि जो सार्वजनिक रूप से जो सहायता या सरकारी स्कीम्स हैं उनको सिक्योर करना। किनके लिए? अनएम्प्लॉयमेंट के केस में, ओल्ड एज के केस में, सिकनेस के केस में और डिसेबलमेंट के केस में। ठीक है, ये, ये कौन सी, कौन सा प्रिंसिपल हुआ आपका? प्रिंसिपल नंबर फोर। अब बात करेंगे प्रिंसिपल नंबर फाइव की, to make provision for just and human condition of work and maternity relief, article 42। अब देखिए जो हमने राइट टू वर्क की बात की थी वो किस पे आ गए हम? आर्टिकल 41 पे। आर्टिकल 40 कहाँ गया? आर्टिकल 40 कहाँ गया? 39 के बाद डायरेक्ट हम 41 पे आ गए, हमने 40 नहीं डिस्कस किया। यही रीजन है कि अगर कैटेगराइज करके ऑलरेडी दिया होता तो शायद ये गैप हमें देखने को नहीं मिलता, लेकिन हमने कैटेगराइज किया है तो शायद 40 वाला यहाँ पे डिजर्व नहीं करता है, इसीलिए हमने उसको किसी और कैटेगरी में डाला है। आगे हम देखेंगे, अभी तो हम बात कर रहे हैं आर्टिकल 42 की। ठीक है, to make provision for just यानी न्याय के लिए प्रावधान करना, and human condition of work, ठीक है, ह्यूमन यानी कि जो भी व्यक्ति काम कर रहे हैं उनके लिए एक, एक स्वस्थ वातावरण का, का क्रिएशन करना, बनाना, और साथ ही साथ मैटरनिटी रिलीफ यानी कि मैटरनिटी रिलीफ का क्या मतलब होता है? मातृत्व के लिए जो राहत दी जाती है, यानी कि आ, और महिलाओं के लिए आ, उनके प्रेगनेंसी के केस में क्या दी जाती है? मैटरनिटी रिलीफ, यानी कि उनको कुछ अवकाश या कुछ सहायता प्रदान की जाती है आर्टिकल 42 में। तो इन बातों का ध्यान रखना है सोशलिस्टिक हेडिंग के तहत। ठीक है, अब बात करते हैं नंबर सिक्स। नंबर सिक्स क्या है? To secure a living wage, a decent standard of life and social and cultural opportunities for all workers. ये किसमें दिया है आपके? आर्टिकल 43 में। तो 41 हमने देखा, 42 हमने देखा, अब 43 क्या कह रहा है? To secure a living wage, यानी कि एक तरीके से आजीविका के लिए कोई ना कोई कहें कि वेतन या भत्ता दिया जाना चाहिए, a decent standard standard of life, जिससे वो एक अच्छा जीवन स्तर जीवन स्तर अपना सुधार सकें, एक अच्छे लेवल पे ले जा सकें। And social and cultural opportunities for all workers, यानी जितने भी काम करने योग्य लोग हैं उन सभी को सांस्कृतिक तौर पे और सामाजिक तौर पे इक्वल अपॉर्चुनिटीज देनी चाहिए। ठीक है। Number seven, to take steps to secure the participation of workers in the management of industries, article 43 A। ये चीज बाद में डाली गई है, इसीलिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, आर्टिकल 43 ए, यानी कि थ्रू एनी अमेंडमेंट, अमेंडमेंट के द्वारा इसको ऐड किया गया। क्या बोला गया, टू टेक स्टेप, सरकार को कदम लेना चाहिए, एक कदम उठाना चाहिए, किसकी तरफ, to secure the participation of workers in the management of industries, यानी भारत में जो उद्योग धंधे हैं उसमें श्रमिकों की भागीदारी को सुनिश्चित, उनके प्रबंधन में, यानी उद्योगों के प्रबंधन में श्रमिकों की भागीदारी को सुनिश्चित करना चाहिए। ठीक है। अब नंबर एट की अगर बात करें, to raise the level of nutrition, यानी कि जो पोषण का स्तर है उसको सदैव बढ़ाने की कोशिश किया जाना चाहिए कि हो सकता है पहले इतना पोषण आ, उनके आहार में वो पौष, वो पौष्टिक तत्व ना हो, लेकिन सरकार का क्या काम है कि कुछ ऐसी पॉलिसीज लाएं जिससे रेज किया जा सके लेवल ऑफ न्यूट्रिशन को, यानी पोषण के स्तर को बढ़ाया जा सके, and the standard of living of the people, और साथ ही साथ लोगों के रहन सहन का स्तर भी बढ़ना चाहिए, and to improve the public health, और साथ ही साथ लोगों का जो स्वास्थ्य है उसमें भी सुधार होना चाहिए। ये कहाँ लिखा है, आर्टिकल 47 में। अगेन आप देख सकते हैं कि आर्टिकल 44 से लेकर आर्टिकल 46 तक गायब है, यानी कि यहाँ पे गैप दे दिया गया है। क्यों? क्योंकि ये किसी और कैटेगरी से बिलोंग करते होंगे। ठीक है, और कॉन्स्टिट्यूशन में ऑलरेडी इन्हें कैटेगराइज नहीं किया गया है, इसीलिए ये गैप हमें देखने को मिलता है। ठीक है, वही सेम चीज आपकी हिंदी में भी लिखी है, हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। अब यहाँ पे खत्म होते हैं हमारे सोशलिस्टिक प्रिंसिपल्स, यानी कि जो समाजवादी हमारे निर्देश थे, सिद्धांत थे। Now we will discuss the Gandhian principles. Gandhian principles जो बेसिकली uh, किस लिए हैं, वो गांधीयन आइडियोलॉजी पे है, यानी कि गांधीवादी आदर्श पर आधारित है, यानी जो गांधी जी का विजन था कहीं ना कहीं ये उसको ही फॉलो करवाते हैं राज्यों द्वारा, इसीलिए इन प्रिंसिपल्स को नाम ही दे दिया गया है क्या, गांधीयन प्रिंसिपल्स, यानी कि गांधीवादी सिद्धांत। ठीक है, तो These principles are based on Gandhian ideology. They represent the program of the national movement. National movement in order to fulfill the dreams of Gandhiji, some of his ideas were included as directive principles. क्योंकि जब directive principles बनाए गए तो कुछ आइडिया गांधी जी के ही थे जो कि नेशनल मूवमेंट के दौरान उन्होंने दिए थे या उनके द्वारा आगे प्रमोट किए गए थे, इसीलिए इनका नाम ही रख दिया गया है गांधीयन प्रिंसिपल। अब देखते हैं वो प्रिंसिपल्स क्या हैं जो, जो राज्यों को फॉलो करने हैं, ठीक है। दे रिक्वायर द स्टेट, वो राज्यों के लिए क्या अनिवार्य करते हैं? To organise the village panchayat. ये इस बात पे तो गांधी जी का हमेशा से फोकस रहा कि, अ, जो आपने सुना भी होगा एक पॉपुलर स्टेटमेंट कि भारत जो है वो गांव में निवास करता है। उनका क्या मतलब था? जो रियल इंडिया है वो हमें गांव में देखने को मिलता है। तो उनकी इस पॉलिसी को भी एक डायरेक्टिव प्रिंसिपल बनाया गया, किसमें? गांधीयन प्रिंसिपल के तहत। पहली ही पॉलिसी वही है आर्टिकल 40 जो वहां पे नहीं था। अभी हमने जब सोशलिस्टिक वाला पार्ट पढ़ा तो आर्टिकल 40 क्यों नहीं था? क्योंकि आर्टिकल 40 गांधीयन प्रिंसिपल से रिलेटेड है। तो गांधीयन प्रिंसिपल की वजह से आर्टिकल 40 हमें यहाँ देखने को मिलता है। To organise the village panchayat, यानी कि जो ग्राम पंचायतें हैं उनको जरूर हर राज्य में होना चाहिए, हर राज्य की सरकार को उनकी स्थापना करनी चाहिए, ग्राम पंचायतें होनी चाहिए। And endow them with necessary powers, और साथ ही साथ उन्हें जरूरी आवश्यक, अ, शक्तियां भी प्रदान करनी चाहिए। Endow them with necessary power, जितनी आवश्यक शक्तियां हैं वो भी प्रदान करनी चाहिए। And authority to enable them to function as units of self government, और साथ ही साथ उन्हें इस योग्य बनाना चाहिए या ऐसी कुछ अथॉरिटीज देनी चाहिए, इस चीज के लिए अधिकृत करना चाहिए कि वो ऐसे काम कर सकें जैसे कि, अ, एक यूनिट ऑफ सेल्फ गवर्नमेंट, कि वो आप अपनी खुद की ही एक सरकार है, अपनी खुद की ही उनका पूरा एक मैनेजमेंट है, ठीक है। यानी कि, अ, इसीलिए त्रिस्तरीय, त्रिस्तरीय ग्राम पंचायतें भी हमें देखने को मिलती हैं, ठीक है। जब हम, अ, कौन सा शेड्यूल पढ़ते हैं, शेड्यूल 9, तो शेड्यूल 9 में आप देखेंगे कि रूरल एरियाज के लिए काफी डेवलपमेंट हमें देखने को मिलता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे वही चीज आपकी हिंदी में भी लिखी है। क्या लिखा हुआ है कि ये सिद्धांत गांधीवादी विचारधारा पर आधारित है। वे राष्ट्रीय आंदोलन के कार्यक्रम का प्रतिनिधित्व करते हैं। गांधी जी के सपनों को पूरा करने के लिए उनके कुछ विचारों को निर्देशक सिद्धांतों के रूप में शामिल किया गया था। ये विचार राज्यों के लिए अनिवार्य करते हैं क्या नंबर एक, ग्राम पंचायतों को संगठित करना और उन्हें स्वशासन की इकाइयों के रूप में कार्य करने में सक्षम बनाने के लिए आवश्यक शक्तियां और अधिकार प्रदान करना। और ये बात कहाँ लिखी है? अनुच्छेद 40 में, ठीक है। सेकंड गांधीयन प्रिंसिपल क्या है? To promote cottage industries. Cottage industries का क्या मतलब है? कुटीर उद्योग, यानी लघु, एक तरीके से लघु से थोड़ा सा बड़ा होता है आपका कुटीर उद्योग, ठीक है। To promote cottage industries on an individual और cooperation basis in rural areas. उन्होंने हमेशा किसके, किसको लेकर केंद्र में किसको रखकर बात की है? रूरल एरियाज को, यानी कि ग्रामीण क्षेत्रों को, कि ग्रामीण क्षेत्रों में बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज तो नहीं लग सकती, लेकिन कॉटेज इंडस्ट्रीज तो लगाई जा सकती हैं। तो आर्टिकल 43 देखिए यहाँ पर दिया हुआ है, जो आपको वहां पे नहीं मिल रहा था, वहां पर भी था वैसे आर्टिकल 43, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे to promote cottage industries on an individual और कॉर्पोरेशन बेसिस, यानी सहकारिता के आधार पर और व्यक्तिगत तौर पे ग्रामीण क्षेत्रों में कुछ कुटीर उद्योग लगाने चाहिए, उनको प्रमोट करना चाहिए। To promote voluntary formation, autonomous functioning, democratic control and professional management of cooperative societies. Article 43 B. Article 43 B क्या कहता है कि सहकारी समितियों यानी जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज हैं उनके स्वैच्छिक गठन, स्वैच्छिक गठन, अब कोऑपरेटिव सोसाइटीज का मतलब ही होता है कि ग्रुप ऑफ पीपल है और साथ में मिलके किसी एक पर्टिकुलर गोल को अचीव करने के लिए वो संगठित हुए हैं, ऑर्गेनाइज हुए हैं, वो क्या कहलाता है आपका कोऑपरेटिव, ठीक है। तो कोऑपरेटिव सोसाइटीज जो हैं उनके ग-, उनके स्वैच्छिक गठन यानी कि वॉलेंट्री फॉर्मेशन की भी सुविधा हो, स्वायत्त कामकाज, वो खुद से डिसाइड कर सकें कि वो क्या करना चाहते हैं, लोकतांत्रिक तौर पे नियंत्रण और पेशेवर प्रबंधन को बढ़ावा देना, कि वो खुद से अपने लिए कोई भी, भी प्रकार का या कहें कि जीविकोपार्जन के लिए कोई भी समिति बनाकर कार्य जरूर करें, ठीक है। फिर फोर्थ पॉइंट क्या है आपका, या कहें कि फोर्थ प्रिंसिपल कौन सा है गांधीयन में? To promote the educational and economic interest of SCs, STs and other weaker sections of the society and protect them from social injustice and exploitation. अब ये गांधीयन विचारधारा है, तो अगर उस समय के इंडिया की बात करें तो ये, ये वर्ग जो है, अगर हम एससीज की बात करें, एसटीज की बात करें और अदर वीकर सेक्शंस की बात करें इंडियन सोसाइटी में, तो ये नेसेसरी थे, ये जरूरी थे, क्योंकि उस समय भारत में ऐसी सुविधाएं, ऐसी आ, कुछ कहें कि कुरीतियां थी जिसकी वजह से ये वर्ग काफी पीछे था। तो इसलिए ये गांधीयन प्रिंसिपल आज तक चला आ रहा है कि to promote the educational and economic interest, यानी कि जो भी नीति बनाओ तो इनके लिए कुछ अलग से कुछ स्पेशल इंटरेस्ट लेके शैक्षिक स्तर पे, आर्थिक स्तर पे, यानी एससीज यानी शेड्यूल कास्ट, अनुसूचित जाति, एसटीज, आपकी शेड्यूल्ड ट्राइब्स यानी अनुसूचित जनजाति एंड अदर वीकर सेक्शन, जो साथ ही साथ और जो कमजोर वर्ग हैं उनके लिए सोसाइटी में में एक अलग स्थान बनाने के लिए and to protect them from social injustice, और सामाजिक अन्याय से बचाने के लिए, सामाजिक अन्याय से बचाने के लिए और उनके एक्सप्लॉयटेशन से उनको बचाने के लिए, यानी उनका शोषण ना किया जा सके, इसके लिए भी अलग से प्रमोशन किया जाना चाहिए जब भी कोई पॉलिसी बनाई जाए। किसके द्वारा? स्टेट्स के द्वारा, यानी कि राज्यों के द्वारा। अब स्टेट्स की डेफिनेशन इसीलिए हमेशा याद रखिए कि स्टेट का मतलब चार चीजें हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट हो, स्टेट गवर्नमेंट हो, लोकल अथॉरिटीज हो या किसी भी तरीके की कोई भी ऐसी एजेंसी जिसमें सरकार का हस्तक्षेप है। ठीक है, पांचवा गांधीयन प्रिंसिपल क्या है? To prohibit the consumption of intoxicating drinks and drugs which are injurious to health. अब ये बात तो गांधी जी के हर हर जो आप जितने भी सत्याग्रह देखेंगे या जितने भी बड़े इवेंट्स या बड़े मोमेंट्स उनके द्वारा चलाए गए, उन सब में आपने देखा होगा। जैसे अगर हम गांधी इरविन पैक्ट की बात कर लें, यानी गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? लॉर्ड इरविन के समय में हुआ था, इसीलिए उसका नाम ही है गांधी इरविन। कब हुआ था आपके? 1931 में। तो आपको याद होगा कि जो सेकंड फर्स्ट राउंड टेबल, अगर आपने हिस्ट्री में पढ़ा हो तो फर्स्ट राउंड टेबल में गांधी जी नहीं गए। क्यों? क्योंकि जो जो सविनय अवज्ञा आंदोलन था, एक तरीके से दांडी मार्च, उसकी वजह से नहीं गए। फिर उसके बाद सेकंड राउंड टेबल में भी वो नहीं जाने वाले थे, तो उस, इस, इसमें जाने के लिए वो कब रेडी होते, कब तैयार होते? जब 11 सूत्री मांगे उन्होंने रखी और इरविन ने कहा कि ये सब की सब मांग मान ली जाएंगी। इसी को बोलते हैं गांधी इरविन पैक्ट। और उसमें एक था, एक पॉइंट ये भी था कि जितने भी नशीले पदार्थ हैं या तंबाकू हैं, उन पे, उनको, उनको, उन पे शराब बंदी, तंबाकू की बंदी, यानी जितने भी ये इंटॉक्सिकेटिंग ड्रिंक्स हैं, इन सब पे रोक लगाने की बात कही थी। अब उनका वही प्रिंसिपल गांधीयन प्रिंसिपल के तौर पे dpsp में डाला गया है, इसीलिए इसको dpsp में शामिल भी किया गया, लेकिन गांधीयन प्रिंसिपल के नाम से डाला गया, क्योंकि उनकी हर, हर जो डिमांड थी अंग्रेजों से या कहें कि जितने भी गवर्नर जनरल या वायसराय रहे, ये डिमांड जरूर रही। तो इसी वजह से ये प्रिंसिपल भी है to prohibit the consumption of intoxicating drinks, यानी सरकार को हमेशा जितने भी ये नशीले पेय पदार्थ हैं या नशीली जो दवाएं हैं जिनके सेवन से स्वास्थ्य को के लिए जो हानिकारक हैं, इन सब पे रोक लगाने की बात कही है कि राज्यों को ये बात जरूर ध्यान में रखनी चाहिए। Number 6, To prohibit the slaughter of cows, calves and other milk and draught cattle and to improve their breeds. उन्होंने कहा कि गौ हत्या यानी स्लॉटर ऑफ काउज या बछड़े या अनदर मिल्क, मिल्क यानी कि और भी जितने भी मवेशी हैं, ड्रॉट कैटल हैं, यानी जितने भी दुधारू पक-, अ, अ, पशु हैं, इनकी ब्रीड को और बढ़ाना है, यानी कि इनकी, इनकी जो प्रजाति है या नस्ल है उसमें सुधार करना है। ठीक है, तो ये कहाँ दिया आपके आर्टिकल 48 में। तो नशीले पेय पदार्थों वाली बात कहाँ कही गई है? 47 में। और नस्लों में सुधार की बात कहाँ कही गई है? अनुच्छेद 48 में, यानी कि 48। और आपको याद हो तो DPSP कहाँ से कहाँ तक दिए हैं? 36 से 51 तक। कहाँ से कहाँ तक? 51 तक। और हम लोग ऑलरेडी कहाँ तक पहुँच चुके हैं? 48 तक। ठीक है, 48 तक पहुँच चुके हैं, तीन और बचे हैं। अब तीन के इसमें आप सोच रहे होंगे कि फिर इंटेलेक्चुअल और, अ, लिबरल वाला कहाँ गया, तो चलिए देखते हैं लिबरल और इंटेलेक्चुअल वाला यहीं से आपका स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, लेकिन बीच में आपको याद होगा फोर्टी, 44 से लेके 46 तक भी गायब था, तो वो 44 से 46 वाले आएँगे और साथ ही साथ जो बचे हुए आपके आर्टिकल्स हैं 48 के बाद वो सारे के सारे कहाँ लाई करेंगे आपके लिबरल इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल्स में, यानी उदार एवं बौद्धिक सिद्धांतों में। ठीक है, तो चलिए देखते हैं इन कैटेगरीज में किस पे फोकस किया गया है। जो पहली, पहली कैटेगरी थी वो पूरी पूरी समाजवाद पे थी, दूसरी कैटेगरी जो थी वो गांधी जी के सिद्धांतों पर आधारित थी, जो तीसरी कैटेगरी है वो उदारवादी और बौद्धिकता से संबंधित है, यानी किसी राज्य को क्या थोड़ा बहुत दिमाग से भी काम लेना चाहिए, ये चीज इसमें आपको देखने को मिलेगी, आगे आपको समझ में भी आएगा। तो चलिए देखते हैं, the principles included in this category represent the ideology of liberalism. They direct the state. Ideology of liberalism यानी उदारवादिता को रिप्रेजेंट करता है ये वर्ग। तो चलिए देखते हैं कैसे। टू सिक्योर, ये क्या बताता है, ये क्या डायरेक्ट करता है स्टेट्स को? To secure for all citizens a uniform civil code throughout the country. यानी थोड़ा दिमाग से काम लो, पूरे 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 भारत में एक यूनिफॉर्म सिविल कोड तो होना चाहिए। यानी कि इस श्रेणी में जो सिद्धांत है वो उदारवादी हैं और सभी नागरिकों के लिए एक समान नागरिक संहिता होनी चाहिए। यानी किसी भी धर्म का व्यक्ति हो, किसी भी रिलीजन से हो, किसी भी कास्ट से हो, किसी भी वर्ग से हो, सेम क्राइम के लिए सेम या, अ, सेम प्रोविजंस होने चाहिए। तो पहला उदार, उदारवादी या बौद्धिक सिद्धांत क्या कहता है कि पूरे देश में सभी नागरिकों के लिए एक समान नागरिक संहिता होनी चाहिए, यानी कि यूनिफॉर्म सिविल कोड होना चाहिए। फिर number two, to provide Early childhood care and education for all children until they complete the age of six years. ठीक है, जब तक कोई भी बच्चा छह छह वर्ष की उम्र पूरी नहीं कर लेता तो उसकी प्रॉपर केयर होनी चाहिए, उसके बचपन की, अर्ली चाइल्डहुड की और उसके एजुकेशन की। वैसे अब तो राइट टू एजुकेशन आ ही गया है, dpsp तो ऑलरेडी जब संविधान बना था तब इंक्लूड किए गए थे, तब ये बात नहीं रही होगी, इसीलिए यहाँ पे लिबरल इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल में ये बात लिखी गई है। लेकिन अब तो राइट टू एजुकेशन है, है ही आपका, कहाँ पे दिया हुआ है? आर्टिकल 21 ए में। जब आपने फंडामेंटल राइट पढ़ा था तब मैंने आपको बताया था कि 21 ए जो है वो क्या बताता है, the compulsory education for the for elementary education. Elementary education basically वहां पे यूज किया गया है किसके लिए? From the age of six to fourteen, यानी छह से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए। तो छह वाली बात यहाँ कह दी गई, यानी कि उसके बर्थ से लेकर छह वर्ष तक की बात कहाँ कह दी गई है? आपके dpsp में। और छह से चौदह वाली बात कहाँ कह दी गई है? राइट टू एजुकेशन में। यानी कि प्रॉपर एजुकेशन के लिए संविधान में प्रोविजंस बना दिए गए, यानी कि प्रावधान कर दिए गए। नंबर थ्री देखेंगे, to organise agricultural agriculture and animal husbandry on modern and scientific lines, यानी आधुनिक स्तर पे और वैधानिक वैज्ञानिक आधार पे जो भी जरूरत हो उसके आधार पर कृषि और साथ ही साथ पशुपालन को भी बढ़ावा देना है। ठीक है। Number four, to protect and improve the environment and to safeguard. ये एनवायरनमेंट वाली जो बात है, ये एनवायरनमेंट वाली बात हर जगह आपको देखने को मिलेगी, dpsp में भी मिलेगी और फंडामेंटल ड्यूटीज में भी मिलेगी। जब हम फंडामेंटल ड्यूटीज पढ़ेंगे तो उसमें भी आप देखेंगे कि एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने की बात वहां पर भी की गई है। और यहाँ पे जो इंटेलेक्चुअल और लिबरल वाली वाला जो सेक्शन है आपका dpsp में, कई बार ये क्वेश्चन आता है कंफ्यूजन के लिए कि बताइए ये दूसरी ओर किस जगह पे दिया है, तो कई लोग फंडामेंटल राइट लगा के आ जाते हैं। तो याद रखिए dpsp में दिया हुआ है और साथ ही साथ फंडामेंटल ड्यूटीज में भी दिया हुआ है। ठीक है, to protect and improve the environment, ये राज्यों का भी कर्तव्य है और एक नागरिक का भी कर्तव्य है। जब फंडामेंटल ड्यूटी पढ़ेंगे तो एक सिटीजन की ड्यूटी रहेगी, जब dpsp पढ़ेंगे तो स्टेट की ड्यूटी रहेगी। ठीक है, to protect and improve the environment and to safeguard forest, वनों का और वाइल्ड लाइफ का, यानी कि जितने भी, भी वन, वनों के जो वन्य जीव हैं उन सब की जीवों की रक्षा करना और साथ ही साथ पर्यावरण की रक्षा करना और उनमें सुधार करना, ये बात कहाँ दी गई है? 48 में। ठीक है, पांचवा क्या है आपका? टू प्रोटेक्ट मॉन्यूमेंट्स, यानी जितने भी स्मारक हैं हमारे देश में जो कि हमारे इतिहास को बताते हैं, हमारी हिस्ट्री को, को कहें कि रिफ्लेक्ट करते हैं, to protect monuments, places and object of artistic और, और हिस्टोरिक इंटरेस्ट यानी जो ऐतिहासिक तौर पे हमारे लिए विरासत के तौर पे हैं, उनको भी क्या करना, which are declare to be national importance, उनको भी प्रोटेक्ट करना, यानी कि जितने भी हमारे देश के ऐतिहासिक तौर पे जो विरासतें हैं उनकी सुरक्षा करना भी, ये भी फंडामेंटल ड्यूटी में है। फंडामेंटल ड्यूटी में सिटीजन की ड्यूटी और DPSP में यही राज्यों की ड्यूटी की, राज्य भी, इसीलिए आपने देखा होगा अगर आपके घर के आसपास कोई भी ऐतिहासिक इमारत होगी तो हमेशा उसमें रेगुलरली या कहें कि एक फिक्स इंटरवल पे वहां पे आपके रिनोवेशन के काम चलते रहते हैं। रिनोवेशन के काम इसीलिए चलते हैं क्योंकि सरकार की ड्यूटी है इनको प्रिजर्व करना, इनको प्रोटेक्ट करना, ठीक है। अब देखेंगे नंबर सिक्स, क्या लिबरल और intellectual principles to separate the judiciary from the executive in the public services of the state. अब इसका क्या मतलब है कि जुडिशरी को एग्जीक्यूटिव से पूरी तरीके से अलग रखना है, ये बहुत बड़ी बात है। यहाँ पे एग्जीक्यूटिव का मतलब है गवर्नमेंट, एग्जीक्यूटिव का क्या मतलब है गवर्नमेंट, ठीक है, यानी राज्य सरकार हो या चाहे लोकल स्तर पे हो या सेंट्रल गवर्नमेंट हो, उसको हमेशा जुडिशरी से पूरी तरीके से दूर रखना चाहिए। यानी कि अगर जुडिशरी गवर्नमेंट के अधीन काम करने लगेगी तो फिर न्याय की तो न्याय की तो बात ही नहीं रह जाएगी, क्योंकि गवर्नमेंट फिर अपने अकॉर्डिंग ही सारे निर्णय निर्णय करवाएगी। यानी कि जितने भी डिसीजंस आएंगे कोर्ट्स के द्वारा, जुडिशरी के द्वारा, वो किसके फेवर में होंगे, गवर्नमेंट के। तो इसीलिए राज्यों की क्या ड्यूटी है, to separate the judiciary from the executive in the public services of the state. यानी राज्यों की जितनी भी सार्वजनिक सेवाएं हैं, जितनी भी सार्वजनिक सेवाएं हैं, उन सब में जो जुडिशरी है यानी विधायिका है वो सरकार से, यानी कि जितने भी कार्यपालिका है, जो न्यायपालिका है वो कार्यपालिका से बिल्कुल अलग होगी, यानी कि इंडिविजुअल या कहें कि इंडिपेंडेंट होके अपने डिसीजंस देगी, ठीक है। Number seven, to promote inter international peace. अब यहाँ पे क्यों यहाँ पे एक वर्ड यूज हुआ था, जब हमने इन, इस, इन प्रिंसिपल की बात की तो हमने आ, क्या बोला आपसे, लिबरल तो है ही, साथ ही साथ इंटेलेक्चुअल भी है। इंटेलेक्चुअल क्यों बोला, क्योंकि एक देश को चलाने के लिए बाहरी देशों से भी काफी अच्छे संबंध होने चाहिए, जिससे हम बाहर की दुनिया में कॉम्पीट कर सकें। ऐसा ना हो कि सिर्फ अपने ही देश में ही, केवल राज्यों में ही आपस में कंपटीशन करते रहें। तो नंबर सेवन यही बताता है, जो कि आखिरी आर्टिकल भी है, लास्ट आर्टिकल है आपका, किसका, DPSP का। ये क्या बताता है, It direct the states to promote the international peace, यानी अंतरराष्ट्रीय स्तर पर शांति और सिक्योरिटी यानी सुरक्षा को मेंटेन करना, मेंटेन जस्ट यानी न्याय को सुरक्षित करना, ऑनरेबल रिलेशंस यानी कि एक आदर्शवादी संबंध होने चाहिए बिटवीन द नेशंस यानी दूसरे देशों के साथ, to foster respect for international law और साथ ही साथ अंतरराष्ट्रीय स्तर के जो कानून है उनका भी पालन होना चाहिए। ट्रीटी ऑब्लिगेशंस, संधियाँ अलग-अलग तरीके से करनी चाहिए, वो ट्रीटीज जो देश के लिए हितकारी हो यानी कि इनके इंटरेस्ट में हो, इनके फेवर में हो। And to encourage the settlement of international dispute, और जितने भी इंटरनेशनल लेवल पे डिस्प्यूट्स हो यानी अंतरराष्ट्रीय स्तर पे जो विवाद है उनका जो, जो सेटलमेंट किया जा रहा है यानी कि समाधान जो किया जा रहा है उसको हमेशा क्या करना चाहिए, इनकरेज यानी कि उसको बढ़ावा देना चाहिए, ना कि इंटरनेशनल रिलेशंस को और ज्यादा उलझाने या फिर कहें कि और ज्यादा अंतरराष्ट्रीय विवादों में, में इन्वॉल्व होने के लिए नहीं, बल्कि उनके समाधान को प्रोत्साहित करना चाहिए। ठीक है, मध्यस्थता द्वारा, यानी कि अगर मान लीजिए कोई और दो देश हैं जो कि आपस में किसी चीज को लेकर विवाद में हैं, तो उनके बीच मध्यस्थता करके समाधान की ओर उनको प्रोत्साहित करना चाहिए। तो ये था हमारा आखिरी आर्टिकल, और आखिरी आर्टिकल के साथ ही तीनों कैटेगरीज भी खत्म होती हैं, यानी कि आपकी सोशलिस्टिक, गांधीयन और लिबरल एंड इंटेलेक्चुअल। अब जो आ, कुछ टॉपिक्स आपके रह गए हैं जिनको अमेंडमेंट के द्वारा ऐड किया गया था, वैसे हमने इन्हें ऑलरेडी पढ़ लिया है, लेकिन आपको बता दें कि कौन से थे वो। तो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट काफी इंपॉर्टेंट है, हम लोग हम लोगों ने काफी और भी चीजों में देखा है कि फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट कई बार हमें देखने को मिलता है। ठीक है, तो 1976 में added new directive principles of the original list. ठीक है, ओरिजिनल लिस्ट में और भी नए कौन से directive principles आए थे, जैसे कि वैसे ऑलरेडी हमने पढ़ा है कि to secure the opportunities of the healthy development of children, article 39 हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, बस यहाँ पे आपको मेंशन कर रहे हैं कि कौन से बाद में ऐड हुए थे। ठीक है, number two, to promote equal justice and to provide free legal aid to poor. ये भी हमने पढ़ा कि अगर कोई व्यक्ति गरीब है तो उसको कानूनी सहायता जरूर निःशुल्क उपलब्ध कराई जानी चाहिए। और साथ ही साथ वर्कर्स के पार्टिसिपेशन की जो बात थी किस में, इंडस्ट्रीज के मैनेजमेंट में, वो भी हमने पढ़ा, ये भी बाद में ऐड हुआ। आर्ट, कौन से अमेंडमेंट के द्वारा, अमेंडमेंट फोर्टी सेकेंड, जो कि कब हुआ था आपके 1976 में। फिर टू इम्प्रूव द एनवायरनमेंट वाली जो बात थी ये भी हमारे फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट द्वारा आया। फिर फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट द्वारा भी अगर देखा जाए तो एक चीज क्या ऐड की गई थी, to minimise to minimize the inequalities in income, status, facilities and opportunities. तो सबसे पहले हमने पढ़ा था, ठीक है, आर्टिकल 38 में, क्योंकि आपको याद है कि 36 तो सिर्फ ये बताता है कि स्टेट क्या है, आर्टिकल 37 हमें ये बताता है कि इनजस्टिस ये इनको हम कंपेल नहीं कर सकते लेकिन फिर भी फॉलो करना है, और 38 से ही हमने स्टार्ट किया था, तो पहला वाला भी बाद में ही ऐड हुआ है फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट द्वारा। ठीक है, तो ये रही बात जो न्यूली ऐड हुए थे। तो आई थिंक आज की क्लास में आपका ये जो dpsp है, जहां जहां से क्वेश्चंस बनने थे मैंने सब आपसे डिस्कस कर लिए कि कहां कहां से आपसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। So let's meet in next lecture with some new interesting and knowledgeable topic. Till then, पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, keep learning, keep earning, because learning is earning. So bye bye and take care.